नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। स्टूडेंट, इस वीडियो में देखेंगे हम क्लास 12 मैथ्स में जो आपका चैप्टर नंबर 5 चल रहा है, Continuity and Differentiability। ठीक है, मैं आपको स्टूडेंट एक्सरसाइज 5.5 तक कंप्लीट बता चुका हूं और ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये पढ़ा रहे हैं आपके लिए एक्सरसाइज 5.6 के लिए। ठीक है स्टूडेंट, जो आपकी एक्सरसाइज 5.6 है उसके लिए थोड़ा सा बेसिक चीज बता रहा हूं हल्का सा, और इसी में भी हम उसके बाद एक्सरसाइज के क्वेश्चन शुरू कर देंगे। ठीक है, तो छोटा सा इसको जरा समझ लीजिए, तभी आपको जो एक्सरसाइज 5.6 है ना वो समझ में आएगी। ठीक है, तो चलिए समझ लेते हैं क्या है एक्सरसाइज 5.6 में नया, क्योंकि थोड़ा नया ही है क्वेश्चन, थोड़ा आपको नए नए देखने को मिलेंगे, अब तक जो आपने किए थे थोड़ा उससे हटकर। तो देखिए, derivatives of a function in parametric form. देखिए पैरामेट्रिक फॉर्म्स क्या होता है फंक्शन का, उनका हमें डेरिवेटिव कैसे करना। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन होंगे, आपको दिख रहा होगा एक्सरसाइज 5.6 आई होप। ठीक है, इस तरह के आपको क्वेश्चन होंगे। देखिए यहाँ पे एक्स भी और वाई भी है, एक्स भी और वाई भी है। अभी तक आपको क्या था, डायरेक्ट एक फंक्शन दिया होता था, आप उसको डायरेक्ट y इक्वल टू मानते थे, ठीक है, कि let y equal to this. लेकिन अब तो x इक्वल भी है y इक्वल भी है। देखिए सब में लगभग वही सिचुएशन बन रही है। तो इन क्वेश्चन को कैसे करेंगे उसके लिए थोड़ा सा बेसिक बता रहे हैं, क्लियर। तो उनको बोलते हैं पैरामेट्रिक फॉर्म। कैसे फॉर्म? पैरामेट्रिक। ठीक है, कि रिलेशन, एक ऐसा रिलेशन जिसको हम एक्सप्रेस कर सकते हैं बिटवीन टू वेरिएबल। दो वेरिएबल तो है ही, एक्स एंड वाई। आपको यहां भी दिख रहा होगा सब जगह एक्स वाई है, सब जगह क्या है लगभग पूरा का पूरा एक्स वाई है। तो एक रिलेशन होगा टू वेरिएबल के बीच में, और वेरिएबल कौन होंगे, X and Y in the form of, इस फॉर्म में होंगे। यानी कि आपको एक फंक्शन x इक्वल टू दिया होगा और एक होगा y इक्वल टू, यानी कि एक x इक्वल टू और एक y इक्वल टू, और दोनों में आपको दिख रहा होगा t है, दिख रहा है आपको t, ये एफ टी है, एफ ऑफ टी, और ये जी ऑफ टी। जैसे आपका एफ ऑफ एक्स होता था ना, एफ एक्स होता था, ऐसे यहाँ पे अब टी आ गया। तो ये जो अदर वेरिएबल है, यानी कि एक तीसरा वेरिएबल आ गया। दो वेरिएबल तो हमको समझ में आते थे कि एक एक्स है और एक वाई है, लेकिन एक तीसरा वेरिएबल भी आ गया स्टूडेंट, टी की फॉर्म में आ गया। तो is said to be parametric form. इसी को हम क्या बोलते हैं फिर, पैरामेट्रिक फॉर्म बोलते हैं, with T as a parameter. और इसमें जो टी आपको दिख रहा होगा स्टूडेंट, उसे क्या बोलेंगे आप, पैरामीटर बोल देंगे। अब जरूरी नहीं कि टी ही हो हर जगह, हो सकता है यहाँ पे थीटा कर दे। क्या स्टूडेंट क्या कर दे, थीटा, या कोई और पैरामीट्रिक भी इसमें डाल सकता है, कोई प्रॉब्लम उससे नहीं होनी चाहिए। तो एक x इक्वल टू होगा और एक y इक्वल टू होगा, क्लियर। तो हम इस तरह के जो फंक्शन होंगे स्टूडेंट, उनका डेरिवेटिव कैसे निकालेंगे, and to find the derivative of function in such form, जो इस तरीके के होंगे, and we use this formula, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। क्या, dy upon d x equal to होगा student d y over d t. ध्यान रखना ये इसका करेंगे हम, dy over d t यहां से आपका निकलेगा। कैसे निकलेगा देखिए, आपको पता है कि y इक्वल टू क्या है स्टूडेंट आपके पास, जी टी है। y इक्वल टू क्या है, जी टी है, क्लियर है। देखिए y equal to g of t है, x इक्वल टू क्या है, एफ ऑफ टी है। इधर लिख देता हूँ, y इधर लिख दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, x इधर लिख देते हैं, f ऑफ टी है, f ऑफ टी। अगर मैं बोलूँ स्टूडेंट कि t के रेस्पेक्ट में क्या करो, डिफरेंशिएट, तो इधर तो हो जाएगा dy upon d t, इधर हो जाएगा इसका कितना हो जाएगा इसका जी डैश टी हो जाएगा। आपको पता है जैसे कि एफ एक्स का क्या होता है, एफ ऑफ एक्स का क्या होता है, एफ डैश एक्स। भाई आपके पास अगर कोई फंक्शन y इक्वल टू दिया होता था, y equal to f of x, तो आप जब डिफ्रेंशिएट करते थे विथ रिस्पेक्ट टू x तो y का लिखते थे d y upon d x, f x का क्या होता था, एफ डैश एक्स ही तो होता था, ठीक है, कोई प्रॉब्लम। तो ऐसी मैं t के रेस्पेक्ट में करूंगा क्योंकि मेरे को अब एक तीसरा वेरिएबल नजर आ रहा है t इधर, तो t के रेस्पेक्ट में होगा तो इधर तो हो जाएगा d y upon d t, इधर हो जाएगा जी डैश टी, और इधर हो जाएगा t के रेस्पेक्ट में d x upon d t, इधर हो जाएगा कितना, एफ डैश टी। कोई प्रॉब्लम स्टूडेंट, कोई प्रॉब्लम आई होप नहीं होनी चाहिए। तो फॉर्मूला क्या बनेगा d y upon d x का, आप ये फॉर्मूला लगाएंगे क्या कि d y upon d t, यानी कि ये और अपॉन में आ जाएगा ये वाला, ठीक है, d y upon d t और अपॉन में आ जाएगा d x upon d t. देखिए d y upon d t और d x upon d t, इसको अगर मैं पलट के लिखूं स्टूडेंट तो d y upon d t ये है आपका, और इसको पलटेंगे तो डी टी कहाँ चल जाएगा ऊपर, यानी कि डी टी अपॉन एक्स हो जाएगा पलट कर। देखिए d y upon d t वैसे रहेगा और ये क्या हो जाएगा आपका d x upon d t पलट कर d t upon d x हो जाएगा। और ध्यान रखना स्टूडेंट, इसका वैल्यू क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। This is not equal to zero. क्यों? क्योंकि अगर अपॉन में जीरो हो गया तो कैसा फॉर्म, फॉर्म बन जाता है वो नॉट डिफाइंड, यानी कि अनडिफाइंड फॉर्मेट बन जाएगा, ठीक है। इसको पलटकर ऐसे भी लिख सकते हैं, यानी कि d y upon d t और into d t upon d x. थोड़ा समझने के लिए बता रहा हूं, ऐसे होता नहीं है ऐसे, देखिए समझने के लिए बता रहा हूं जो मैं बताने जा रहा हूं। देखिए डी टी से डी टी कैंसिल, तो क्या बचा, d y upon d x ही तो बचा, देखिए यही तो है d y upon d x. ये समझने क्या है, ऐसे काटना मत आप, ठीक है, ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा सा अपना, अ, याद रखने के पर्पज से यार कि डी टी से डी टी कैंसिल हो जाएगा, बचा यही तो, तो डी टी डिवाइड में डी टी इंटू में, थोड़ा याद करने के पर्पज से मैं ये आपको बता रहा हूँ, क्लियर है। तो आप ये वाला फॉर्मूला लगाओ या ये वाला कर लो, बात एक ही है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम इसी को करेंगे, ठीक है, d y upon d t और डी एक्स वाले को थोड़ा पलट कर लगा देंगे, यानी कि d t upon d x. कोई प्रॉब्लम, क्वेश्चन करेंगे तब आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। चलिए एक्सरसाइज 5.6 में आते हैं, काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज है। देखिए क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन है आपके पास लिखा हुआ है कि अगर x और y, if x and y are connected parametrically, ये कनेक्टेड है पैरामेट्रिकली, पैरामेट्रिकली आपको दिख रहा होगा यहाँ पे टी है सब जगह लगभग, क्या यहाँ पे थीटा आ गया, फिर यहाँ पे टी है, तो थर्ड जो भी है एक्स और वाई के अलावा जो भी आपको थर्ड वेरिएबल दिख रहा है वो पैरामेट्रिकली हुआ, क्लियर है। तो एक्स और वाई क्या है, कनेक्टेड है parametrically by the equation given, जो आपको इक्वेशन दे रखी है इन एक्सरसाइजेज 1 टू 10, यानी कि 1 से लेकर 10 तक जितनी भी है, clear student. And without element, uh, eliminating the parameter, यानी कि आपको ये जो पैरामीटर है ना इसको हटाना नहीं है, विदाउट एलिमिनेट इसको हटाना नहीं है। And then find d y upon d x, आपको क्या निकालना है student, d y upon d x निकालना है इन क्वेश्चन का, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, आपके पास ये क्वेश्चन है। तो देखिए स्टूडेंट आपको सबसे पहले क्या करना है, d x upon d t, यानी कि एक्स का टी के रेस्पेक्ट में और वाई का भी टी के रेस्पेक्ट में क्या कर देना, डेरिवेटिव कर देना है। बात क्लियर हो रही है। चलिए तो आप लिख सकते हैं differentiate एक ही बार लिख रहा हूँ, बार बार नहीं लिखेंगे, ठीक है, विथ रेस्पेक्ट टू टी। ध्यान रखना ये टी क्या है, थर्ड पैरा मतलब वेरिएबल है जिसको हम पैरामीट्रिक बोलते हैं, ठीक है। तो x का करेंगे तो इधर क्या हो जाएगा student, d x upon d t हो जाएगा। अच्छा इसमें टू ए क्या है, इसमें कांस्टेंट, तो टू ए को बल्कि बाहर ही रहने दो और डी अपॉन डी टी किसका होगा फिर, इसका होगा टी स्क्वायर का। किसका होगा स्टूडेंट, टी स्क्वायर का होगा। बात समझ में आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अब टी स्क्वायर का क्या होगा, ये वाला फॉर्म लगेगा भाई, d upon d x x to the power n का क्या होता है आपको पता है, एन पावर आ गया, एक्स की पावर एन माइनस वन, तो यहाँ पे d upon d t x का टी आ गया, क्या है टी स्क्वायर है, तो एन की जगह क्या आ जाएगा टू, और एक्स जगह टी चल रहा है तो टी और टू माइनस वन यानी कि एन टू है ना, एन क्या है two, two minus one, one ही बचा, लिखने की जरूरत नहीं, तो सीधा टू टी हो गया। सीधा क्या हो गया, टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा स्टूडेंट आपका टू टी हो जाएगा, एंड टू टू जा कितना हो जाएगा फोर एटी, फोर एटी, ये हो गया आपका d x upon d t का वैल्यू। कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इधर y को भी कर लीजिए साथ में, y इक्वल टू क्या है a t to the power four, t के रेस्पेक्ट में इधर हो जाएगा d y over d t, a क्या है कांस्टेंट, तो d अपॉन डी टी किसका होगा स्टूडेंट, टी की पावर फोर। कौन सा फॉर्म लगेगा, वही जो अभी बताया, ठीक है, लिख देता हूँ यहाँ पे कि d upon d x x की पावर एन वाला, जो कि पहला फॉर्मूला है, कई क्वेश्चन हमने कर दिया एन एक्स, ये बल्कि शॉर्ट में भी आपको पता नहीं चाहिए, सीधा फोर आगे आ जाएगा, फोर माइनस वन यानी कि थ्री हो जाएगा, ठीक है जी। तो ए कितना हो जाएगा फोर आगे, टी की पावर फोर माइनस वन यानी कि थ्री, डायरेक्ट आप याद कर लेंगे। अच्छा बताओ टी की पावर एट का क्या होगा, एट, टी की पावर सेवन, टी की पावर नाइन का नाइन, टी की पावर एट, सीधा याद रखिए, आपको तो काफी क्वेश्चन आपने कर लिए। फोर ए टी की पावर थ्री हो गया, ठीक है जी, कंप्लीट करके ये। अब देखिए स्टूडेंट आपको बताया कि d y upon d x कैसे होगा, ये फॉर्मूला लगेगा या d y upon d t, और इसको पलट के रख दो ना, d x upon d t नीचे ना, इसको पलट दिया तो d t upon d x हो गया। तो ये वाला लगा रहा हूं मैं, देखिए फॉर्मूला कौन सा लगा रहे हैं हम, ये वाला देखिए कि d y upon d x equal to क्या होता है, d y over d t into d t upon d x. समझने के लिए मैंने कहा डी टी से डी टी अगर कट जाएगा तो ये बचेगा, थोड़ा समझ में नहीं है, कटता नहीं वैसे, ठीक है। तो d y upon d t तो ये सामने दिख रहा है आपको, रख दीजिए फोर ए टी की पावर थ्री इंटू इंटू इनके बीच, हाँ d t upon d x ये है, ये तो d x upon d t है, तो d t upon d x कितना हो जाएगा फिर, d t upon d x क्या हो जाएगा, इसको भी पलट देंगे, इधर भी पलटाना, ये ऊपर हुआ ये नीचे, तो इसके नीचे क्या मान लो सपोर्ट के लिए वन मान लो, तो ये पलट कर क्या हो जाएगा one upon four a t. भाई अगर आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे ना स्टूडेंट, फिर भी तो आपको पलटना ही पड़ेगा, तो मैंने फॉर्मूला ही पलट के रखा हुआ है, ठीक है, तब आपको पलटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ पलट दीजिए बस। इसके नीचे क्या मान लो वन मान लो, तो इसको भी पलट दो, वन अपॉन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one upon four a t, ठीक है।
फोर ए से फोर ए कैंसिल, एक टी से एक टी कैंसिल, तो कितना बचा टी की पावर टू, कितना बचा answer d y upon d x का वैल्यू हो गया टी स्क्वायर। बोलिए फोर ए से फोर ए कैंसिल, टी से एक पावर कैंसिल, तो कितना बचेगा आपका फाइनल टी स्क्वायर ही बचेगा स्टूडेंट। डन है बात। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आएगा, अभी और आएगा समझ में। थोड़ा क्वेश्चन नंबर टू बढ़ते हैं। यहाँ पे एक्स और वाई तो है ही, दो वेरिएबल तो होते ही है, सुना है हमने, लेकिन थीटा एक तीसरा भी आ गया, तो ये थीटा क्या है, पैरामीट्रिक को दिखा रहा है, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं, पैरामीटर। तो ऊपर टी था तो यहाँ पे थीटा आ गया, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉर्मूले में यहाँ पे क्या हो जाएगा, d y upon d theta और यहाँ पे d theta upon d x, ठीक है, यानी कि टी की जगह थीटा हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे स्टूडेंट विथ रेस्पेक्ट टू, किसके रेस्पेक्ट में, थीटा के रेस्पेक्ट में कर देंगे, उससे क्या प्रॉब्लम है। तो इधर हो जाएगा d x upon d theta, a क्या है इसमें कांस्टेंट होता है, पता कांस्टेंट का बाहर आ जाता है, उसका नहीं होता है, ठीक है, डेरिवेटिव, क्योंकि जब तक फंक्शन है, हाँ अकेला है कांस्टेंट तब तो जीरो हो जाएगा। इधर भी साथ साथ कर लीजिए, d y upon d theta इधर हो जाएगा, बी कांस्टेंट है तो डी अपॉन डी थीटा किसका होगा स्टूडेंट, कॉस थीटा का हो जाएगा, किसका हो जाएगा आपका, कॉस थीटा का, ठीक है। इसको करिए स्टूडेंट बढ़िया करके, आपको पता है कॉस थीटा का इंटीग्रल क्या, सॉरी डिफरेंशिएट क्या होता है, माइनस साइन थीटा, क्या होता है, माइनस साइन थीटा होता है, ठीक है, आपको याद होना चाहिए। इधर भी क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है, दोनों का एक जैसा ही। अच्छा ये क्या होगा, plus minus minus a sine theta लिख दो डायरेक्ट, इसको इंटू तो हो रही है, ये क्या हो रही है, इंटू हो रही है, ध्यान रखना। यहाँ भी माइनस का बी साइन थीटा, ये किसका वैल्यू आ गया, d y upon d theta का वैल्यू, ये आ गया d x upon d theta का वैल्यू। अब आपको क्या निकालना, मैंने कहा आपको निकालना है student d y upon d x, तो formula d y upon d t यानी कि डी थीटा और d t upon d x यानी कि d theta upon d x, ठीक है, बस टी की जगह थीटा हो गया, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने फॉर्मूले को ही पलट दिया, अगर आप ये लगाएंगे तो फिर भी आपको पलटना पड़ेगा, इसलिए यही लगा दो सीधा सा। अब देखिए d y upon d theta तो ये है स्टूडेंट, ये दिख रहा है आपको d y upon d theta, ठीक है, तो इसको रख दीजिए माइनस का b sine theta into d theta upon d x, ये ना डी एक्स अपॉन डी इसको पलट दो, तो यहीं पे इसको बल्कि पलट दिया करो अगली बार से, समझ में आ गया ना क्यों पलटना है। इसके नीचे वन मान लिया तो वन ऊपर चले जाएगा, यानी कि one upon a sine theta हो जाएगा, ठीक है जी। देखिए ए साइन थीटा ऊपर है ना, इसके नीचे सपोर्ट के लिए वन ले लो तो पलट के ये हो जाएगा, तो यहाँ रख दो माइनस का one upon a sine theta आपका ये आ गया, ए से ए कट गया, सॉरी साइन से साइन कट गया, ए से नहीं, साइन से साइन कट गया, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो आपके पास रिजल्ट क्या बचा स्टूडेंट, बी अपॉन ए बचा, किसका value d y upon d x का वैल्यू, यही आपका आंसर है। समझ में आ गया ना क्या क्या यहाँ पे क्या बोल रहे हैं हम, यहाँ पे आपका साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, जैसे यहाँ पे आपका क्या कैंसिल हुआ, फोर ए से फोर ए और एक पावर से एक पावर, ठीक है, ऐसे यहाँ पे कैंसिल। तो रिजल्ट क्या आया स्टूडेंट आपके पास, यहाँ पे रिजल्ट आया आपके पास सिंपली बी अपॉन ए, कोई प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सिंपल सिंपल है, बस ये कि थोड़ा सा अलग फॉर्म में आ गया क्या डेरिवेटिव करने के लिए, तो अच्छी बात है, थोड़ा नया भी सीखना चाहिए, ठीक है। अभी तक एक जैसा चल रहा था लेकिन थोड़ा सा थोड़ा ट्रैक बदल गया क्वेश्चनों का, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हम ऐसे भी कर लेंगे, बढ़िया करके समझ में आ रहा होगा।
अब सीधा differentiate with respect to t लिख देंगे आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इधर हो जाएगा आपका d x upon d t, इधर आप करेंगे d अपॉन डी टी किसका जी, इसका साइन टी का, ठीक है जी। यहाँ भी एक साथ कर लीजिए d y upon d t, इधर करेंगे आप d upon d t किसका, कॉस टी का। ध्यान रखना विथ रेस्पेक्ट टू टी हो रहा है, अभी तक जनरल जो हमने क्वेश्चन किए थे वो जनरली एक्स के रेस्पेक्ट में था। हाँ इतना जरूर है कि जो फाइनल आंसर आ रहा है स्टूडेंट वो एक्स के रेस्पेक्ट में आ रहा है, यानी कि d y upon d x ही तो आ रहा फाइनल, यही तो फाइंड करना आपको, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे साइन टी का टी के रेस्पेक्ट में है इसलिए दोबारा दोबारा कुछ नहीं होगा। साइन टी का डायरेक्ट क्या हो जाएगा, कॉस टी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम। ये हो गया d x upon d t का वैल्यू। इधर स्टूडेंट कॉस के लिए ये क्या माना जाएगा, टी मान लो, क्योंकि रिस्पेक्ट में टी चल रहा है, लेकिन यहाँ पे जो फंक्शन है वो टू टी है। जैसे हम करते थे कि भाई d upon d x क्या करते थे स्टूडेंट हम, d upon d x cos x का क्या होता था आपको पता है, माइनस साइन एक्स होता था। यहाँ पे टी कर देंगे तो साइन टी हो जाएगा। और लेकिन अगर d upon d x student cos two x हो तो इसका क्या करते थे हम, इसको x मान लेते थे, x थोड़ी ना है टू एक्स हो, यहाँ तो x ही है, तो यही लगेंगे माइनस साइन एक्स, एक्स मतलब टू एक्स, लेकिन ये x थोड़ी ना है, ये तो टू एक्स है, तो उसका क्या होगा डेरिवेटिव होगा किसका, टू एक्स का, ठीक है स्टूडेंट। तो टू कांस्टेंट और एक्स का कितना होता है, वन होता है, मतलब टू को अगर आप बाहर निकाल देंगे तो d upon d x x का कितना होता है, वन होता है। तो आंसर आ गया इसका टू वन जा two, two sine two x final, ठीक है स्टूडेंट, यही होगा। तो यहाँ पे ही वही है, बस टी हो गया, एक्स जगह क्या आ गया, टी हो गया, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको क्या मान लो, टी मान लो मैंने कहा, तो कॉस टी का क्या होगा स्टूडेंट, माइनस का साइन एक्स, एक्स मतलब टू टी है, ध्यान रखना, यानी कि टी मतलब टू टी है, ठीक है। तो लेकिन वो एक्चुअली टी थोड़ी ना है, वो तो टू टी है, यानी कि तो d upon d t फिर किसका होगा, इसी का होगा, इस टू टी का, ठीक है जी। जैसे यहाँ पे किया, घबराइए मत, एक्स जगह टी चल रहा है इसलिए मैं टी तो लिखूंगा, ठीक है, एक्स टू एक्स, तो यहाँ पे इसको एक्स मान लीजिए, जैसे यहाँ पे टू टी को टी मान लीजिए क्योंकि टी का चल रहा है। तो इसका दोबारा होगा तो क्या होगा, जैसा भी एक्स का किया था, देखिए घबराइए मत, साइन टू टी इसको ऐसे लिखिए, टू क्या है इसमें कांस्टेंट, और d upon d t, t का कितना हो जाएगा सिंपली वन। जैसे एक्स का क्या बताया आपको, d upon d x, x का आपको कई बार बता रखा वन होता है, कैसे होता है ये भी आपको पीछे सारी वीडियोज में बता रखा है। अगर आप इस एक्सरसाइज को पढ़ रहे होंगे तो हम ये मान के चलेंगे बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए, छोटी छोटी चीजें, ठीक है। चलिए टू वन जा टू, तो माइनस का टू साइन टू टी, बस वही आ गया जो एक्स में था, माइनस का टू साइन टू एक्स, ठीक है। इसका बल्कि आपको डायरेक्ट याद भी होना चाहिए चीजें, ठीक है, कि भाई कॉस टू एक्स का माइनस साइन टू एक्स और टू एक्स का दोबारा होगा तो टू आ गया, हमको तो डायरेक्ट पता ही है, हमको इतना कुछ करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। हमको करते करते प्रैक्टिस कर करते बिल्कुल याद ही हो गई है, माइंड में छप गए कि कॉस टू एक्स का ये एक्स मान लो, साइन टू एक्स माइनस का और टू एक्स का दोबारा होगा तो टू आ जाएगा, बस सीधा।
अब स्टूडेंट आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है जी d y upon d x का वैल्यू। तो d y upon d x क्या होता है, d y upon d t और इंटू क्या होगा, d t upon d x. तो मैं बार बार बोल रहा हूँ d t upon d x, यहाँ पे इसको पलट दीजिए, d t upon d x आप पलटेंगे तो कितना हो जाएगा बोलिए, कॉस टी ऊपर है तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन कॉस टी हो जाएगा स्टूडेंट, कितना हो जाएगा, वन अपॉन कॉस टी हो जाएगा। तो देखिए d y upon d t का वैल्यू ये है आपका, रखिए माइनस का टू साइन टू टी रखेंगे into d t upon d x का वैल्यू है वन अपॉन कॉस टी, ठीक है स्टूडेंट, क्या है वन अपॉन कॉस टी आ गया, ठीक है। इसको थोड़ा और अगर हम सॉल्व करेंगे स्टूडेंट, आपको अच्छी तरह से फॉर्मूला पता होगा साइन टू एक्स का, ये वाला फॉर्मूला देखिए किसका फॉर्मूला, साइन टू थीटा लिखो टू एक्स लिखो, बात एक है, क्या होता है इसका formula, two sine x cos x. अगर मैं ए में लिखूंगा फॉर्मूला तो साइन टू ए हो जाएगा, क्या होगा two sine A cos A, ठीक है। अगर मैं थीटा में लिखूंगा तो two sine theta cos theta, और अगर टी में लिखूंगा तो टू टी आ जाएगा, यहाँ भी टी और यहाँ भी टी, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट टू, ये वन की टू करेंगे तो यही आएगा ना, इतना तो कंफर्म है, मतलब यही आएगा साइन टू टी अपॉन में क्या आ गया कॉस टी। अब ऊपर मैंने कहा फॉर्मूला खोल दीजिए, क्या खुलेगा इसका formula, two sine t cos t, जैसे अभी बताया साइन टू एक्स का क्या होता है two sine x cos x, तो ये हो जाएगा two sine t cos t, और अपॉन में क्या आ जाएगा स्टूडेंट कॉस टी। अब देखिए ऊपर नीचे कुछ चीज क्या हो रही है स्टूडेंट, कैंसिल हो रही है, यानी कि आपका कॉस टी से कॉस टी क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है। तो देखिए टू टू जा क्या आ रहा है आपका, टू टू जा फोर आ रहा, माइनस का फोर साइन टी, ये हो गया आपका क्या student d y upon d x का value. This is a final answer, ठीक है स्टूडेंट, कोई प्रॉब्लम क्या आ गया माइनस का फोर साइन टी, समझ में आ रहा तो बहुत अच्छे लग रहे हो क्वेश्चन आपको, सरल ही तो क्वेश्चन, कुछ भी तो टफ नहीं है, ठीक है जी। चलिए और भी कीजिए चौथा क्वेश्चन, और भी आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा जैसे आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, एग्जाम्पल भी आप जरूर करें स्टूडेंट, ठीक है, अपने स्तर पर। ठीक है, टी का है यानी कि पैरामीट्रिक टी है, एक्स और वाई अलग अलग है, बिल्कुल सही फॉर्मेट है, यानी कि टी के रेस्पेक्ट में कर देंगे इधर डी एक्स अपॉन क्या हो जाएगा स्टूडेंट डी टी, फोर क्या हो जाएगा कांस्टेंट, तो d upon d t T का कितना हो जाएगा आपको पता है वन, जैसे d upon d x x का कितना होता है वन होता है, ठीक है, वन कैसे होता है आपको ये मैंने कहा पहली कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये हो गया d x upon d t का वैल्यू फोर वन जा फोर, यानी कि फोर आ गया, ठीक है। एक्स का वन होता ना, देखिए ये वाला फॉर्म लगता है इसमें, कौन सा, ये वाला d upon d x, x का वन कैसे होता है, देखिए इसकी पावर कितनी मान लो वन ही तो इसकी पावर, तो ये फॉर्मूला लगाओ एक्स की पावर एन, तो एन, एन मतलब वन, एक्स की पावर एन माइनस वन यानी कि वन माइनस वन, तो वन माइनस वन कितना हो गया स्टूडेंट जीरो हो गया। और किसी की पावर जीरो कितना होता है वन, तो वन इंटू वन वन, इसलिए वन होता है, ठीक है जी। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, डन बात। अब y का भी कर लीजिए, d y over d t, इधर फोर क्या आ जाएगा कांस्टेंट, फोर तो कांस्टेंट है, तो डी अपॉन डी टी किसका होगा वन अपॉन टी का, वन कहाँ से आया सर भाई फोर वन जा फोर ही तो होगा, तो टी अपॉन में तो है, ठीक है। इसका कैसे निकलता आपको पता होना चाहिए अच्छी तरीके से, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ वन अपॉन टी का क्या होगा माइनस का वन अपॉन टी स्क्वायर। देखिए हमें कैसे पता है, डायरेक्ट प्रैक्टिस कर करके, सब प्रैक्टिस का खेल है। किसका बोला मैंने, D upon d x one upon x square का, ठीक है भाई। एक्स स्क्वायर मतलब यहाँ पे टी ही तो है, यहाँ पे क्या है स्टूडेंट, टी है ना आपका, तो एक्स ले लिया मैंने, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन अपॉन एक्स का कैसे निकलेगा, ऐसे निकलेगा डी अपॉन डी एक्स, इसकी पावर इस समय क्या है स्टूडेंट, वन है, तो वन को ऊपर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का वन। तो इसको क्या मान लेंगे, एन मान लेंगे इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो क्या होगा, एन, एन मतलब माइनस वन, एक्स की power n minus one, n मतलब माइनस वन और माइनस कर देंगे वन, ठीक है। तो माइनस वन, माइनस वन और माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस का टू, तो माइनस वन इसको नीचे ले आएंगे तो एक्स की पावर क्या हो जाएगा, टू। तो यही तो लिखा मैंने, माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर यानी कि टी स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वन अपॉन टी था तो मैंने किसका निकाल के बताया आपको, वन अपॉन एक्स का। एक्स की पावर इस समय कितनी है, वन, ऊपर गया किसका हो जाएगा, माइनस वन, इसको एन मान लीजिए अकॉर्डिंग टू this formula. तो एन, एन मतलब minus one, n minus one, minus one minus one minus two, इसको नीचे ले आएंगे प्लस का हो जाएगा, तो वन अपॉन टी का minus one upon t square कैसे निकाला ना, पता ना आप, ऐसा बल्कि पूरा डिटेल में कर लें, कोई प्रॉब्लम वाली बात भी नहीं है, ठीक है, आप कर लें डिटेल में, कोई दिक्कत नहीं जी। तो हो गया स्टूडेंट फोर वन जा फोर यानी कि माइनस का फोर अपॉन टी स्क्वायर ही आ गया, डन। तो आपको क्या निकालना है, मैंने कहा आपको तो निकालना है d y upon d x, formula होता है d y upon d t into d t upon d x. तो d y upon d t तो ये है माइनस का four upon t square into d t upon d x, इसको मैंने कहा हम बार बार बोल लें कि पलट दिया करो, ठीक है, मैं उसी समय इसलिए नहीं पढ़ रहा हूँ ताकि मैं समझा पाऊँ। तो ये फोर का क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर, तो यहाँ पे रखेंगे स्टूडेंट हम वन अपॉन फोर, और आपको पता है क्या कैंसिल हो जाएगा, फोर से फोर क्या स्टूडेंट कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास रिजल्ट क्या बचा, ये माइनस का वन अपॉन टी स्क्वायर बचा, यही आपका d y upon d x का वैल्यू हो गया, ठीक है। पैरामीट्रिक कौन है इसमें, टी है, ध्यान रखना। डन है बात, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी I think, बहुत इजी क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे लेते हैं। अब इसमें वेरिएबल कौन आ गया, मतलब पैरामीट्रिक कौन आ गया, थीटा आ गया, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, एक्स वाई है, थीटा है तो differentiate with respect to theta, तो कोई दिक्कत नहीं जी। इधर हो जाएगा d x upon d theta, यहाँ इंडिविजुअल कर दो अलग अलग, डी अपॉन डी थीटा किसका, कॉस थीटा का, minus d upon d theta किसका जी, कॉस टू थीटा का, ठीक है। कोई प्रॉब्लम, वाई को भी साथ साथ कर लो, d y upon d theta किसका, इधर d upon d theta sine theta का, इधर तो d y upon d theta हो जाएगा ना, ऐसे एक्स के रेस्पेक्ट में करते हैं d y upon d x, यहाँ थीटा के रेस्पेक्ट में चल रहा है, डी अपॉन डी थीटा किसका स्टूडेंट, साइन टू थीटा का, ठीक। तो कॉस थीटा का क्या होगा, माइनस का साइन थीटा हो जाएगा, आपको पता है कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा। यहाँ पे भी ये क्या है, मान लो थीटा, एक्चुअली वो टू थीटा है तो उसको थोड़ी देर के लिए थीटा मान लो, कॉस थीटा का यही होगा, क्या होगा, माइनस का साइन थीटा, लेकिन ऑलरेडी माइनस है तो ब्रैकेट में रखिए माइनस का साइन थीटा, थीटा मतलब टू थीटा, लेकिन एक्चुअली वो थीटा थोड़ी ना, वो तो टू थीटा है, तो क्या होगा, डी अपॉन डी थीटा निकलेगा किसका जी, टू थीटा का। वैसे आपको बता दिया डायरेक्ट, अभी बताया कॉस टू थीटा का कैसे होगा, अभी पीछे बताया था ना, क्या होगा, माइनस साइन टू थीटा और टू थीटा का कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, बस ये तो फर्क पड़ेगा, ठीक है जी। तो देखिए माइनस का साइन थीटा माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस का साइन टू थीटा और टू कांस्टेंट थीटा का वन यानी कि टू आ गया बस सीधा, कोई प्रॉब्लम, ये मैंने सीधा ही लिख दिया d x upon d theta का वैल्यू। इधर भी कीजिए student d y upon d theta, सीधा आप लिखने की कोशिश करें, साइन थीटा का क्या हो जाएगा कॉस थीटा, साइन थीटा का, लेकिन ये टू थीटा है ध्यान रखना, इसको थीटा मान लीजिए, कॉस थीटा, थीटा मतलब टू थीटा, लेकिन एक्चुअली वो थीटा नहीं है, तो डी अपॉन डी थीटा किसका होगा टू थीटा का। अब टू कांस्टेंट थीटा का कितना हो जाएगा वन, तो टू बचा सिंपल, तो टू को मैंने आगे लिख देना है यहाँ पे, ठीक है, कहाँ लिख देना स्टूडेंट आगे, तो ये हो गया आपका d y upon d theta का वैल्यू। डन बात, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा मैं बोलूंगा d theta upon d x करो तो पलट जाएगा ना, यानी कि वन अपॉन आ जाएगा सारा का सारा, माइनस का साइन थीटा, पता ना इसको पलटते क्यों है, अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला, ठीक है, फॉर्मूले में ये जरूरत पड़ेगी। देखिए टी की जगह क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा फॉर्मूले में, यानी कि स्टूडेंट आपका d y upon d x हो जाएगा कितना, d y upon d t, तो डी थीटा हो जाएगा, और डी टी यानी कि d theta upon d x, तो d y upon d theta तो ये है आपका कॉस थीटा रखिए, cos theta minus two cos two theta, ठीक है स्टूडेंट, ये आपने रख दिया, क्लियर। और इन टू अभी d theta upon d x करना है, इन टू करना है d theta upon d x, तो ये देखिए अब समझ में पलट के क्यों है हम, क्योंकि फॉर्मूला पलटता हुआ मांगता है, ठीक है, या तो आप मैंने कहा ये वाला रख दें तो बात एक ही है, बाद में भी आपको पलटना ही है, तो मैंने फॉर्मूला ही पलटा हुआ डायरेक्ट, ठीक है, पहली डन बात, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो ये वन कहाँ से है भाई, इसके नीचे वन ले लो तो वन अपॉन इतना हो जाएगा, इसको रख दीजिए वन अपॉन कितना स्टूडेंट, वन अपॉन माइनस का साइन थीटा और प्लस का टू साइन टू थीटा, ठीक है, ये आपने रख दिया इसका वैल्यू। वन के इंटू करोगे यही आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, यानी कि cos theta minus two cos two theta upon में ये प्लस का आगे लिख दो साइन टू थीटा और माइनस का साइन थीटा कहाँ लिख दो स्टूडेंट, पीछे लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होनी चाहिए। तो यही आपका क्या हो गया, फाइनल आंसर आ गया, यानी कि d y upon d x का वैल्यू आ गया। क्लियर है, बहुत आसान था ना क्वेश्चन, तो बिल्कुल घबराना नहीं, आप कॉपी पेन निकालें और मेरे साथ इस तरह से करते रहे क्वेश्चन को, आपको बड़े इजी लगेंगे। तो पैरामेट्रिक फॉर्म भी यानी कि कुछ नहीं है, ठीक है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है जैसे अभी तक हम करते आ रहे हैं, बल्कि और भी इजी लग रहे हैं हमें तो ये, ठीक है। चलिए ये भी एक्स है, ये भी वाई है, बढ़िया है। थीटा इसमें क्या आ गया, पैरामेट्रिक, यानी कि यहाँ पे भी थीटा है टी की जगह, तो टी हो या थीटा हो या कुछ और हो हम कर लेंगे, हमें आता है, ठीक है। तो थीटा के रेस्पेक्ट में कर दो एक्स का d x upon d theta. Student a क्या है, कांस्टेंट, तो डी अपॉन डी थीटा अंदर ले जाओ, फिर थीटा का अलग करो और डी अपॉन डी थीटा किसका अलग करो, साइन थीटा का अलग कर दीजिए, ठीक है। इंडिविजुअल हो गया ना भाई, ए तो कांस्टेंट है उसको बाहर ही छोड़ दो, डी अपॉन थीटा सबसे आगे लगेगा ना वो, तो उसको अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है। ए तो कांस्टेंट है, थीटा के रेस्पेक्ट में हो रहा है, ध्यान रखना, क्योंकि थीटा का पैरामीट्रिक है यहाँ पे। इधर डी वाई अपॉन साथ साथ कर लीजिए, ए कांस्टेंट तो डी अपॉन डी थीटा किसका होगा स्टूडेंट, वन, वैसे वन का तो डायरेक्ट जीरो हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट का जीरो होता आपको पता है, लेकिन यहाँ पे नहीं होगा कांस्टेंट का जीरो क्योंकि उसके साथ फंक्शन है अभी, ठीक है, ए के साथ फंक्शन लिखा हुआ तब नहीं होगा जीरो, हाँ अकेला है तब वो जीरो हो जाएगा।
अच्छा जी, डी अपॉन थीटा, थीटा का क्या वन, जैसे अभी बताया कि d upon d x, x का क्या होता है वन, कैसे आता है आपको कई बार बता दिया, अभी भी बता दिया। इधर साइन थीटा का क्या होता है कॉस थीटा, बात क्लियर है यहाँ तक। चलिए इधर आ जाइए, d y upon d theta, a one constant zero हो जाएगा, कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा, ठीक है जी। चलिए तो यहाँ तो बचा आपका ए और वन माइनस कॉस थीटा, किसका वैल्यू है ध्यान रखना ये d x upon d theta का वैल्यू, एक्चुअली मैंने दोबारा उतार दिया, ठीक है, जबकि जरूरत नहीं थी, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं है। D y upon d theta zero minus sine theta यही आएगा, यानी कि प्लस माइनस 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 का ए साइन थीटा, कितना बचा माइनस का ए साइन थीटा, ठीक है स्टूडेंट। इसको बल्कि पलट दो, आपकी पता ना क्यों पलटते हैं, क्योंकि हमको फॉर्मूला में पलटा हुआ मानता है। इसके नीचे वन तो वन अपॉन हो जाएगा, ये one upon a one minus cos theta, ठीक है, ये हो गया। अब आपको पता हमें क्या निकालना है, d y upon d x, formula d y upon d t, d t मतलब डी थीटा यहाँ पे, फिर डी टी यानी कि d theta upon d x, ठीक है जी, यही होता है। चलिए इसमें वैल्यू रखिए, d y upon d t ये निकाल रखा है, माइनस का a sine theta into d theta upon d x का वैल्यू ये है वन अपॉन ए और ब्रैकेट में वन माइनस कॉस थीटा का वैल्यू, ये आपने स्टूडेंट रख देना है, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए ए से क्या हो जाएगा आपका कैंसिल, ए से ए कैंसिल, तो ए इसकी इंटू वन सौ की यही आएगा, यानी कि माइनस का साइन थीटा अपॉन में आ गया student one minus cos theta. यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। अब स्टूडेंट जरा कुछ यहाँ पे फॉर्मूले लगेंगे थोड़ा सा, वैसे तो ये भी ठीक है आंसर, लेकिन थोड़ा सा और भी इसको किया जा रहा है, ठीक है। देखिए आपको पता है स्टूडेंट साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, आपको पता है, अभी बताया two sine theta cos theta होता है। यहाँ पे चाहो तो एक्स लिख लो, साइन टू एक्स का two sine x cos x, a लिख लो sine two A two sine A cos A, जिसमें लिखना फॉर्मूला लिख लीजिए, ठीक है। लेकिन अगर स्टूडेंट में बोलो मुझे टू थीटा नहीं बल्कि थीटा ही चाहिए, यानी कि टू थीटा का आधा कितना हो गया थीटा, तो इधर भी आधे हो जाएंगे एंगल, यानी कि ये थीटा की जगह क्या हो जाएगा थीटा बाई टू, और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा थीटा बाई टू। पता है आधे क्यों एंगल, क्योंकि मैंने टू थीटा की जगह थीटा ले लिया ना, तो टू थीटा का आधा थीटा, तो इधर थीटा का आधा थीटा बाई टू, समझ में आ रहा। मान लीजिए टू थीटा नाइन्टी था तो थीटा कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, समझ में आ रहा, क्लियर हो रही बात है। चलिए तो ये साइन थीटा का हम ये वाला फॉर्मूला यहाँ पुट कर देंगे। ऐसे स्टूडेंट आपको कॉस टू थीटा के फॉर्मूले बता रखे हैं, वैसे चार फॉर्मूले हैं, लेकिन जो दो फॉर्मूले हैं वो हैं ये one minus two sine square theta और एक और student two cos square theta minus one, ये मैंने आपको पीछे बताई भी होंगे, ठीक है, जब मैं आपको एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री पढ़ा रहा था वहाँ पे सारे फॉर्मूले बताए थे। कॉस टू थीटा के चार फॉर्मूले, उनमें से दो फॉर्मूले ये भी हैं, लेकिन स्टूडेंट हमें टू थीटा नहीं बल्कि यहाँ तो थीटा चाहिए, तो कॉस थीटा का क्या हो जाएगा ये टू थीटा का आधा थीटा, तो यहाँ भी एंगल में भी चेंज हो जाएगा, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, थीटा बाई टू हो जाएगा, और ये वाला भी क्या हो जाएगा, थीटा बाई टू हो जाएगा स्टूडेंट, थीटा बाई टू और माइनस वन। बात क्लियर है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब सर दो दो फॉर्म लगेंगे क्या यहाँ पे? नहीं, मैंने दो दो इसलिए लिखे क्योंकि दो ही मेन होते हैं चार में से, ठीक है। अब दो में से एक ही लगेगा, क्यों लगेगा वही, इसलिए मैंने दो फॉर्मूले लिखे हैं। देखिए ऊपर तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, साइन थीटा का एक ही फॉर्मूला ही है, वैसे साइन टू थीटा के दो होते हैं टेन भी, लेकिन उसका जरूरत यही पड़ता है सबसे ज्यादा, ठीक है। क्या two sine theta by two और कॉस थीटा बाई टू, ठीक है जी, यहाँ तक। अपॉन में देखिए जरा ध्यान से, वन माइनस, ध्यान रखना स्टूडेंट, हमें ये वन कैंसिल करना पड़ता है, तो मैं इनमें से ये वाला लगाऊं कि ये वाला, टू थीटा का नहीं लगाएंगे, थीटा बाई टू वाला लगाएंगे, क्यों? क्योंकि थीटा यहाँ पे क्लियर है। तो मैं अब ये लगाऊं कि ये लगाऊं स्टूडेंट, अगर मैं ये वाला लगाता हूं तो फॉर्मूला किसके अंदर आएगा, ब्रैकेट के अंदर आएगा, तब माइनस से बाहर साइन चेंज हो गया, ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन से प्लस वन कैंसिल, तो यही वाला लगना चाहिए, ये वाला नहीं लगना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको रखूंगा स्टूडेंट यहाँ पे तो ब्रैकेट खुलेगा, ये माइनस का और माइनस माइनस प्लस, तो वन और वन टू ऐड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, टू ऐड हो जाएगा, जो कि प्रॉब्लम में आ जाएगा, ठीक है, यानी कि कुछ मिलेगा ही नहीं हमको ये सब कुछ करने के बावजूद। तो ये वाला लगाएंगे स्टूडेंट, क्या, one minus two sine square theta by two, ये वाला आप लगाएं, ठीक है। इससे क्या मिलेगा, देखिए ऊपर जो है उसको वैसे ही लिखिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। नीचे ब्रैकेट खोलेंगे, प्लस माइनस माइनस का वन, माइनस माइनस प्लस का, ठीक है, two sine square theta by two, ठीक है जी, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। वन से माइनस वन कैंसिल, तो आपके पास रिजल्ट क्या बचा स्टूडेंट, माइनस का two sine theta by two cos theta by two, यानी कि ऊपर वाला बेवजह फ्री में चल रहा है, ठीक है। नीचे है two sine square theta by two. अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पे टू से टू क्या हो जाएगा आपका कैंसिल, एक साइन से एक साइन कैंसिल, क्यों? क्योंकि नीचे क्या स्क्वायर है ना, तो एक साइन से एक साइन कैंसिल, तो ऊपर क्या बचा फिर माइनस का ऊपर बचा कॉस थीटा बाई टू, क्योंकि एक साइन कट गया तो एक ही तो बचा नीचे साइन थीटा बाई टू। और आपको पता है स्टूडेंट कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कॉट होता है, क्या होता है, cot theta by two negative, ठीक है भाई। साइन अपॉन कॉस टेन होता है तो cos upon sine cot, angle theta by two है तो थीटा बाई टू हो गया, तो ये किसका वैल्यू आ गया आपका, d y upon d x का वैल्यू, ठीक है। तो देखिए वैसे ही तो यहाँ आपको दिख रहा होगा कि सर यही हो गया था answer d y upon d x, लेकिन उसके बावजूद थोड़ा सा कुछ करना पड़ रहा और ये बड़े जरूरी फॉर्मूले थे, इनको आप बढ़िया करके कॉपी में नोट कर दे, ठीक है, या आपको बार बार जरूरत पड़ती रहेगी। तो कॉट थीटा बाई टू इसका आंसर आ गया। तो स्टूडेंट मैंने आपको इस एक्सरसाइज 5.6 में क्वेश्चन नंबर 6 तक कराया कंप्लीट, कुछ मैंने इस एक्सरसाइज रिलेटेड कुछ बेसिक चीजें बताई, आई होप आपको समझ में आ गया होगा अच्छे तरीके से, ठीक है। इस तरह से आपने आपको यहाँ पे छह क्वेश्चन बताए। Thank you so much for watching this video.